एनेजजी सीरीज को कंटीन्यू करते हुए आज हम देखेंगे हाउ टू जाइन नैशनल सिक्योरिटी गार्ड और हाउ टू बिकम अ ब्लैक कैट कमांडो इस सीरीज की पहले की वीडियोज को देखने के लिए आई बटन या डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करें एनेजजी एक डेपुटेशनिस्ट फोर्स है जिसके कारण इसे जॉइन करने के लिए कोई डारेक्ट रेक्रूट्मेंट प्रोसेस या कोई एंट्री एक्जिस्ट नहीं करती है नेशनल सिक्योर्टी गार्ड जॉइन करने के लिए आपको सबसे पहले इंडियन आर्मी, सेंट्रल आंपुलिस फोर्सेस या स्टेट पुलिस जॉइन करनी होगी एनेजजी के स्पेशल एक्शन ग्रूप के सभी मेंबर्स को इंडियन आर्मी से सिलेक्ट किया जाता है इंडियन आर्मी को एज़ा कमिशन ओफिसर जॉइन करने के लिए एंडियेए, सीडियेज, ओटियेज और दूसरी डार्ट टेक्निकल एंट्रीज मौजूद हैं वहीं इंडियन आर्मी एज़ा सूलजर जॉइन करने के लिए स्टेट वाइस कंड़क्ट की जाने वाली रैलीज में पाटिस्पेट कर सकते हो वहीं दूसरी तरफ Central Armed Police Forces जॉइन करने के लिए आप CAPF Assistant Commandant, SSC CPO Examination या फिर CAPF Recruitment Rallys में पाटिस्पेट करके जॉइन कर सकते हो उपर मैंचन की गई सर्विसिस में से किसी एक को जॉइन करने के लिए कुछ टाइम बाद आप वॉलंटियर कर सकते हो फॉर NSG अब क्यूंकि NSG एक Deputationist Force है इसलिए हर रैंक के लिए Different Eligibility Criteria है और Rank-Wise हम सभी Criteria को एक Separate वीडियो में Details में Cover करेंगे पर कुछ Common Criteria है जिनका आपको ध्यान रखना है जैसे आपका Last 3 Years का Record completely punishment free होना चाहिए और अपनी पूरी सर्विस के दोरान कोई major punishment आपको मिली ना हो आपकी Medical Category, Shape 1 या A Category होनी चाहिए और आपका General ACR यानी Annual Confidential Report गुट या Very Good से नीचे नहीं होना चाहिए इस Criteria के Base पर Applicants को Short List किया जाता है Short Listed Candidates को कई Psychological और Physical Test के थूँ चेक किया जाता है Whether the Candidate is suitable or not Selected Candidates को 14 Months की Training के लिए National Security Guard Training Center मानेशवर में भेजा जाता है Training काफी challenging होती है जिसके कारण इसका Drop Rate है 70 to 80% NSG Commando की Training Details को हम अपनी Next Video में Detail में Cover करेंगे जो Candidates 14 Months की इस Tough Training को Successfully Complete कर लेते हैं उन सभी को NSG में Induct कर लिया जाता है Induction के बाद सभी Commando's की Additional Specialized Training होती है NSG की एक Phantom Commando Unit है और Phantom Commando का Tag लेना काफी मुश्किल है NSG के बस 1% Commando's को ये Phantom Tag दिया जाता है और इस Unit को काफी High Risk Situations में यूज किया जाता है जहांपर Failure का कोई Option नहीं होता NSG Series की New Videos को सबसे पहले देखने के लिए चैनल को Subscribe करें, Notification On कर ले Like करें इस Video को और अपने Friends के साथ भी Share करें See you soon in the next video